आइए दोस्तों नमस्कार, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ रेलवे ग्रुप डी का फिजिकल के बारे में। तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आखिरकार रेलवे ग्रुप डी में फिजिकल कैसा होता है, किस प्रकार से होता है, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दोस्तों छोटा सा वीडियो है, बहुत ही ज़्यादा इस वीडियो को प्यार दीजिए, शेयर कीजिए। तो चलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ ग्रुप डी का फिजिकल कैसे होता है, कितने इवेंट रहती है, क्या क्या प्रोसेस रहती है, कितने मिनट में रनिंग रहती है, आपका 100 मीटर का जो 35 केजी का भार उठा के चलना रहता है वो इसका क्या नियम है, पूरा प्रोसेस बताने वाला हूँ। देखिए दोस्तों सबसे पहली बात यह है कि आप रेलवे ग्रुप डी का एग्ज़ाम तो निकाल लेते हो, लेकिन जो आपकी समस्याएँ आती है दोस्तों वो आपके फिजिकल में आती है। अभी कई जगह ऐसा हुआ दोस्तों कि कम से कम कई बंदे तो 35 किलो को उठा नहीं पा रहे थे और जिस कारण उनका समय उधर ही बर्बाद होकर वो फैल हो चुके हैं। और दोस्तों कई लोग नज़रअंदाज कर देते हैं फिजिकल को और अपने रनिंग में भी फैल हो जाते हैं। तो दोस्तों आखिरकार आपको घबरानी नहीं है। आप रेलवे ग्रुप डी में जॉब पाना चाहते हैं, रेलवे ग्रुप डी का एग्जाम दिलाना चाहते हैं, रेलवे ग्रुप डी में आपका फिजिकल है या रेलवे ग्रुप डी की आप तैयारी करना चाहते हैं, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ जो बंदा रेलवे ग्रुप डी की एग्जाम निकाल लेता है उनके लिए फिजिकल बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहली बात यह है दोस्तों कि आपको पहले तो एग्जाम निकालना होता है, उसके साथ साथ आपको फिजिकल में भी आपको रनिंग करते रहना है। तो आइए दोस्तों नमस्कार, मैं आपको बताना चाहता हूँ रेलवे ग्रुप डी में आखिरकार फिजिकल किस प्रकार से होती है। सबसे पहला आपका इवेंट यह है कि आपको एक किलोमीटर का रनिंग करना होगा। जी हाँ दोस्तों, रेलवे ग्रुप डी का फिजिकल में आपका एक किलोमीटर का रनिंग मांगा जाएगा मात्र पाँच मिनट में। तो दोस्तों नॉर्मल से नॉर्मल कई बंदे ऐसे जो तीन मिनट में ही एक किलोमीटर रनिंग को कंप्लीट कर देते हैं। तो दोस्तों पाँच मिनट में आपको एक किलोमीटर का रनिंग करना है। यदि नॉर्मल यदि आप दौड़ते हैं बिना रुके हुए तो आप उसको आसानी से क्वालिफाई कर देते हैं, और कई लोग थक के रुक जाते हैं जिस कारण वो लोग अनक्वालिफाई हो जाते हैं। तो दोस्तों आपको कोई भी बात नहीं, आप रोज़ प्रैक्टिस करते रहें एक डेढ़ किलोमीटर का, उसके बाद आप रेलवे ग्रुप डी का जो रनिंग है उसको आसानी से निकाल सकते हैं। इसमें आर्मी पुलिस वालों जैसा कंपटीशन ज़्यादा नहीं रहती। अब दूसरे नंबर का इवेंट है दोस्तों, आपको 100 मीटर 35 किलो का भार उठाकर चलना रहता है। यदि आप में अच्छी ताकत रहती है तो आप इसको दौड़ भी सकते हो। जितना देखिए दोस्तों इसमें कोई बोनस अंक नहीं रहता, बस आपका दो मिनट में आपको 100 मीटर, दो मिनट में आपको 100 मीटर 35 किलो का भार उठ, उठाकर चलना रहता है। लेकिन दोस्तों जो बंदा का प्रैक्टिस नहीं रहता वज़न उठाने का, वो बंदा ज़्यादातर फैल हो जाते हैं, क्योंकि उनसे 35 किलो का भार ही नहीं उठा जाता टेबल से, कंधे पे उनको। और देखिए दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि यदि आप 100 मीटर, 100 मीटर आपको चलना रहता है 35 किलो उठाकर। इसमें आपको फेल होने की संभावना ये है कि दोस्तों धोखे से भी आपका बोरी कंधे से नीचे गिर गया, इसका मतलब आपको फेल कर दिया जाएगा, किसी का भी वहाँ पे सुनाई नहीं होगा दोस्तों, या ना ना दोबारा आपको कोई मौका दिया जाएगा। ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है, क्योंकि रेता जो रेत की बोरी रहती है एकदम बिछलदार रहती है, घसड़दार, जो आसानी से यदि पसीना जिसका हाथ आ गया वो जो हो गया उसे गिर जाता है। तो ये सबसे समस्या आने वाली बात है। तो दोस्तों मैं आपको बताना यही चाहता था कि आपको दोस्तों एक किलोमीटर का रनिंग पाँच मिनट में कौन आ, आसानी से दौड़ना रहता है और 100 मीटर जो 35 किलो का भार उठाकर दो मिनट में आपको दौड़ना रहता है। कुछ इसी प्रकार इसका फिजिकल रहता है। यदि दोस्तों आप महीने दो महीने अच्छे से प्रैक्टिस करते हो तो आसानी से इसको निकाल लेते हैं। तो दोस्तों आने वाले भर्ती के लिए इंतज़ार करें। नेक्स्ट वीडियो के लिए जय हिंद।